डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कई सारे देखने वाले स्थानों को नहीं देख पाते हैं, नहीं जा पाते हैं। कई बार राइटर जब वहाँ पे जाते हैं तो उसके रमणीय दृश्य को, मनमोहक दृश्य को अपने शब्दों में वे लिखते हैं और उसे एक चैप्टर बना के बुक में प्रस्तुत किया जाता है। उसी तरह का ये एक चैप्टर दिया हुआ है, तो देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये Class 7 का हिंदी बुक है और ये Ch 3 है। इस चैप्टर का नाम है अमरकंटक की यात्रा। तो अमरकंटक जो है एक धार्मिक स्थल है, उसके बारे में दिया गया है। तो हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं इसमें क्या कुछ है। अमरकंटक मध्य प्रदेश का एक वन और पर्वतीय स्थल है। इसका महत्व धार्मिक दृष्टि से भी है क्योंकि नर्मदा नदी का उद्गम स्थल यही है। तो यहाँ पे एक चीज़ जानने का अच्छा चीज़ है कि अमरकंटक जो है वहीं से नर्मदा नदी का उद्गम हुआ है, वहीं से वो शुरू हुआ है। इस बार हम शहरी जीवन की भागदौड़ से थक कर छुट्टियां बिताने अमरकंटक जा पहुँचे। इस बार हम, मतलब राइटर अपने बारे में बोल रहा है कि वो शहरी ज़िंदगी से परेशान होकर एक ऐसी जगह चला गया जहाँ पे ज़्यादातर ये पहाड़ी इलाका है, वहाँ पे पहुँच गया। और ये मध्य प्रदेश में है, अमरकंटक मध्य प्रदेश में है। घने जंगल में होने के कारण यहाँ पहुँचने में बड़ी कठिनाई होती थी, किंतु अब मार्ग दुर्गम नहीं रहा। कटनी से बिलासपुर जाने वाली रेल लाइन पर पेंड्रा रोड स्टेशन पड़ता है। यहाँ से हम बस द्वारा अमरकंटक गए। यह बस मार्ग लगभग 40 किलोमीटर है। मार्ग के दोनों ओर के प्राकृतिक दृश्यों ने हमारा मन मोह लिया। रास्ते में कई ताड़ के पेड़ जैसे लंबे लंबे सराई वृक्षों के वन मिले तो कहीं कल कल करते हुए पर्वतीय नाले। सराई वृक्ष जो होता है, ज़्यादातर लोग उसको दतुन करते हैं, दतुन बनाने में उपयोग होता है। और हम लोग झारखंड में रहते हैं तो झारखंड में ज़्यादा मिलता है ये पौधा जो है, और इसका पत्ते से पत्तल बनाया जाता है। तो इस तरह से जब जंगल वाले रास्ते सब गुजरते हैं तो बहुत सारे जंगली पौधे मिलते हैं, पेड़ मिलते हैं जो देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे बतला रहा है। तो कैसे कैसे जाना है यहाँ पे बतलाया गया है। महाकवि कालिदास ने अपने काव्य मेघदूत में आम्रकूट नामक पर्वत का वर्णन किया है। यक्ष आम्रकूट के सौंदर्य को देखकर चकित रह जाता है। यह आम्रकूट विंध्य पर्वतमाला का पूर्वी कोना है। आम्रकूट एक जगह है जो कि कालिदास ने इसका वर्णन किया है। तो ये विंध्य पर्वत के पूर्वी कोना है, वहीं पे ये स्थित है आम्रकूट। इसी कोने पर अमरकंटक स्थित है। यहाँ भी आम के पेड़ भरे हैं और भीतरी प्रदेश में कांटे वाली झाड़ियाँ और गहरे वन हैं। तो वहाँ पे बहुत गहरा जंगल है और यहाँ पे आम के पेड़ काफ़ी सारे हैं। तो यहाँ तो हम लोग सिर्फ पढ़ के अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन देखने का और पढ़ने का दोनों ही अलग चीज़ है। जो जाकर देखेगा उसको ज़्यादा अच्छा लगेगा, लेकिन नहीं जा सकते तो इसको पढ़कर ही उतना जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
इन्हीं वनों के मध्य एक कुंड से नर्मदा नदी निकलती है। यह कुंड सघन वृक्षों से घिरा है। यहाँ अनेक प्राचीन मंदिर हैं। ये मंदिर दसवीं ग्यारहवीं सदी के हैं। इनका निर्माण कलचुरी राजाओं ने कराया था। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ नर्मदा नदी जो कुंड है वहीं से निकलता है। तो सब किसी भी नदी का जो उद्गम स्थल होता है इसी तरह का होता है, कुंड जैसा होता है और वहाँ से वो निकलना प्रारंभ करता है। और दसवीं ग्यारहवीं ईस्वी में यहाँ के मंदिर जो बने हुए हैं, तो इसका मतलब है कि बहुत साल हो गया, हज़ार साल से भी अधिक हो गया। इसका निर्माण कलचुरी राजाओं ने कराया। इन मंदिरों से उन राजाओं के कला प्रेमी का अनुमान सरलता से लगाया जा सकता है। उस समय के लोग भी कला संस्कृति से कितना प्रेम करते थे उन मंदिरों को देखकर पता चलता है। यहाँ पे देख रहे हैं ये पिक्चर, तो इस तरह से यहाँ दिखाया गया है। हालांकि वहाँ जाने के बाद पता चलेगा कि वहाँ किस तरह के मंदिर बने हुए हैं। और इसके आगे यहाँ पे देख रहे हैं ये कई सारे बिल्डिंग भी बने हुए हैं, प्राचीन बिल्डिंग होंगे ये। और ये बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं, पहाड़ों में पत्थर तो होता ही है। इन मंदिरों की यात्रा से हमारी थकान मिट गई। यहाँ भगवान के दर्शन करके नर्मदा को पकड़ने के लिए चल दिए। तो नर्मदा नदी कहाँ से शुरू हुआ उसको देखने के लिए वे चले। नर्मदा सहज में पकड़ में नहीं आती, मतलब आसानी से पता नहीं चलेगा कि वो कहाँ से शुरू हो रहा है। कुंड के आगे लगभग एक मीटर तक यह धारा अदृश्य हो जाती है। एक मीटर तक अदृश्य मतलब दिखाई नहीं पड़ती है और पता नहीं चलता है कि वहाँ से आगे किधर गया। लगभग छः किलोमीटर चलने के पश्चात हम जिस स्थान पर पहुँचे उसे कपिल धारा कहते हैं। और वहाँ कुंड जो है जहाँ से ये शुरू होता है वहाँ से छः किलोमीटर दूर जब वे लोग पहुँचे तो कपिल धारा उसे कहा जाता है। यह स्थान स्वर्ग से कम रमणीय नहीं है। दूध की तरह स्वच्छ जलधारा के नीचे बैठकर सारी थकान उतर गई। वहाँ पे उस तरह का जो नदी बहती है और नदी की जो शुरुआत होती है वहाँ पे नहाने का कुछ अलग ही अपना उसका वैल्यू है। तो वहाँ पे सफ़ेद दूध की तरह पानी जो निकलता है, तो लेखक जो वहाँ पहुँचा वहाँ से नहाने के बाद ऐसा लगा कि सारा थकावट उसका ख़त्म हो गया। अमरकंटक से लगभग 10 किलोमीटर दूर चलकर हम कबीर चौरा नामक स्थान पर पहुँचे। अमरकंटक से 10 किलोमीटर दूर एक स्थान है कबीर चौरा, तो वहाँ पे इन लोग पहुँचे। यहाँ पेड़ों की छाया के नीचे एक चबूतरा बना है। इस चबूतरे पर दो पद चिन्ह है। पद चिन्ह मतलब पैरों के चिन्ह है। कहा जाता है कि ये कबीर के पद चिन्ह है। वे अपने कुछ शिष्यों के साथ यहाँ कुछ समय तक रहे थे। तो इस तरह के पद चिन्ह बना दिए गए हैं। ऐसा माना जाता है कि कबीर दास जो थे तो वो वहाँ पे कुछ समय तक रुके थे, इसीलिए उनके पद चिन्ह बनाया गया है। अमरकंटक एक छोटी सी बस्ती है। यहाँ के निवासियों का मुख्य धंधा गाय भेड़ों को पालना और दूध का व्यापार करना है। यहाँ के पहाड़ों की ढालों पर छोटे-छोटे खेत होते हैं। इनमें कोदो, कुटकी, राई तथा मक्का की खेती होती है। गांव में कच्ची झोपड़ियाँ हैं। अब यहाँ कुछ होटल बन गए हैं। चारों ओर वनों से घिरे होने के कारण जलवायु आर्द्र है। अमरकंटक के वनों में जंगली जड़ी बूटियाँ बहुत मिलती हैं।
गुलाब कावली और चमेली के फूल भी यहाँ काफ़ी होते हैं। तो अमरकंटक यहाँ एक छोटी सी बस्ती है और यहाँ के लोग जानवरों को पालते हैं, दूध बेचते हैं और पहाड़ों की ढालों में वहाँ पे छोटे छोटे खेत भी होते हैं। इसमें कुछ जो नाम दिया हुआ है इसमें से आप लोगों को पता नहीं चलेगा, कोदो कुटकी दिया हुआ है। तो यहाँ पे मक्का आप जानते होंगे, मक्का तो लगभग लगभग जनरल है, इसे सब कोई जानता है। लेकिन ये पुरानी चीज़ें हैं, ये बहुत पुराने लोग जो होंगे वही सुने होंगे, मैंने भी सुना है, लेकिन कुटकी जो है यहाँ ये चीज़ मैं नहीं जानता, बाकी चीज़ें तो मैं जानता ही हूँ। इस तरह से वहाँ पहाड़ी एरिया है, वहाँ जड़ी बूटी भी मिलता है और कुछ फूल वगैरह भी मिलते हैं, चमेली के फूल और गुलाब कावली। तो हम लोग इसको नहीं जान सकेंगे, वहाँ जाकर देखेंगे तो ही पता चलेगा। चमेली तो हम लोग जानते हैं लेकिन इसको नहीं जान सकते हैं, तो वहाँ के लोग जो होंगे वही जान सकते हैं। अमरकंटक के आसपास छोटे छोटे गांव हैं, इन गांवों में आदिवासी रहते हैं। इनमें मुख्य रूप से गोंड और बैगा है। गोंड जाति किसी समय बड़ी सुसंस्कृत थी, सुसंस्कृत मतलब सभ्य लोग थे। मध्य प्रदेश में गोंड राजाओं का राज्य था। रानी दुर्गावती ने नर्मदा के किनारे जबलपुर के निकट गढ़ामंडला में शासन किया था। दुर्गावती का नाम आता है, वहाँ पे एक रानी थी, उनका नाम दुर्गावती था, तो वहाँ पे वो शासन करती थी। यहाँ दुर्गावती का बनवाया किला अभी भी सुरक्षित है। तो किला उस समय बहुत पहले का बनाया हुआ, राजा महाराजा लोग बनाया करते थे, तभी भी बहुत सारे किले सुरक्षित हैं, उसको लोग देखने के लिए जाया करते हैं। यहाँ पे ये गोंड जाति का नाम जो दिया हुआ है, तो ये आदिवासी जाति में से एक जाति है, आदिवासियों की जाति है गोंड जाति। तो यहाँ उन लोग बसा करते हैं, अभी भी वहीं पे बसते हैं ये लोग, और वहाँ पे अगर हम लोग जाएंगे तो वो लोग मिल जाएंगे। गोंड मुख्य रूप से खेती करते हैं। यहाँ तेंदू पत्तों से बीड़ी बनाने का काम बहुत अधिक होता है। गोंडों की कई उपजातियाँ हैं, इनमें राजगोंड अधिक प्रगति कर गए हैं, शेष गोंड अभी पिछड़े हैं। इनके गांव छोटे छोटे होते हैं। गोंड स्त्रियां पुरुषों के पीछा अधिक काम करती हैं। तो ये गोंड जाति के लोग जो हैं खेती भी कर रहे हैं आज के समय में। और तेंदू पत्ते, एक पेड़ होता है तेंदू का, तो उसमें एक मीठा सा फल भी लगता है और उसके पत्तों से बीड़ी बनाया जाता है, जो कि गांव के लोग अक्सर उसको पीने के लिए उपयोग करते हैं। तो गोंड में राजगोंड जो है उसमें भी कई जातियां हैं, तो राजगोंड अभी के समय में वो प्रगति काफ़ी कर लिए हैं और बाकी जो है दूसरे उसके उपजातियां जो हैं अभी भी पिछड़े हुए हैं। तो गोंड में स्त्रियां पुरुषों से अधिक मेहनत करती हैं और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि स्त्रियाँ सिर्फ गोंड में ही नहीं, हर जगह देखने को मिलता है कि स्त्रियाँ पुरुषों से ज़्यादा मेहनत करती हैं। कभी भी ये चर्चा जब उठता है कि लेडीज़ लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं या जेंट्स लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो जेंट्स लोग कभी ये मानने को तैयार नहीं होंगे कि वे लेडीज़ से कम मेहनत करते हैं, लेकिन ऐसा सच्चाई नहीं है। सच्चाई यही है कि लेडीज़ लोग जेंट्स लोग से ज़्यादा मेहनत करते हैं।
इसके पीछे मैं कोई एग्जाम्पल नहीं दूंगा, फिलहाल हम लोग आगे इसको देखते हैं। बैगा आदिवासी भी अमरकंटक के पास आसपास पाए जाते हैं। इस जाति के पुरुष कमर में जरा सी लुंगी लगाए और नंगे बदन देखे जा सकते हैं। तो इसमें बेगा जो है वो भी आदिवासी का ही एक जाति है। तो इन लोग भी अमरकंटक के आसपास ही रहते हैं और इन लोग शरीर में ज़्यादा कपड़े नहीं पहनते हैं, ज़्यादातर नंगा बदन ही रहते हैं और जिसके कारण इन लोग धूप में रहते हैं, जिसके कारण इन लोग का शरीर जो है काफ़ी काला नजर आएगा। वे शेर को अपना भाई मानते हैं। वे अपने घरों के सामने पत्थर की एक कुंडी रख देते हैं और रात में उनमें पानी भर देते हैं। उनका विश्वास है कि छोटा भाई शेर रात को आकर पानी पिएगा। अब इस तरह के बहुत सारा प्रचलन हमारे देश में मौजूद है। बचपन में मैं अपने फूफा के यहाँ जाया करता था तो वहाँ एक बहुत बड़ा सा पहाड़ी है और उस पहाड़ी से रात में लोग डर से सोते नहीं हैं बाहर में, अपने घर में, घर से बाहर। जैसे गर्मी के दिन में लोग घर के बाहर सोते हैं तो वहाँ पे लोग सोते नहीं थे क्योंकि रात में वहाँ से शेर आया करता था, ऐसा लोग मानते थे। इस तरह की बहुत सारी कहानियाँ होती हैं और कुछ हकीकत भी होता है। बैगा स्त्रियाँ कमर में एक छोटी सी धोती बांधती हैं, ऊपर कभी हल्का सा कपड़ा पहन लेती है, कभी हुआ भी नहीं। बैगा स्त्रियाँ भी बड़ी परिश्रमी होती हैं। तो इस तरह से उन लोग अपने शरीर में कम से कम कपड़ा पहना करता है, जेंट्स भी हो गया, लेडीज़ भी हो गया। उन लोग का शरीर इस तरह से सूर्य की रोशनी में ब्लैक हो जाता है, काला हो जाता है कि उन लोग कपड़ा ना पहने तब भी लगेगा कि ब्लैक कपड़ा पहना हुआ है। बैगा झाड़ फूँक में बड़े तेज होते हैं। उनके यहाँ हर बीमारी का इलाज झाड़ फूँक से किया जाता है। गोंडों के पुरोहित भी बैगा ही होते हैं। शादी विवाह के अवसर पर इनकी खूब पूछ होती है। अब यहाँ पे गांव में अक्सर मैं बचपन में देखा करता था, कोई भी किसी को बीमारी हो गया तो किसी ओझा को बुला के लाया जाएगा और तुरंत उससे झाड़ फूँक करवाया जाएगा। तो जहाँ पे विकसित हमारा देश नहीं हुआ है, जो लोग विकसित नहीं हुए हैं, आज भी वहाँ झाड़ फूँक चल रहा है और उससे ही पता नहीं उन लोग बीमारी उसी से ठीक करते हैं। संध्या समय गोंड और बैगा गीत और नृत्य में खो जाते हैं। विशेष पर्वों पर इनके सामूहिक नृत्य देखते ही बनते हैं। स्त्री और पुरुष हाथ में हाथ डालकर जब नाचते गाते हैं तब सारी धरती झूमती सी प्रतीत होती है। इनके गीतों में उनकी अपनी ज़िंदगी के ही बोल होते हैं। इनके प्रमुख नृत्य हैं कर्मा, सैला और रीना। कर्मा में स्त्री पुरुष साथ साथ भाग लेते हैं, सैला सिर्फ पुरुषों का नृत्य है और रीना सिर्फ स्त्रियों का। तो ये आदिवासी जाति जितने भी होते हैं, गोंड है, बैगा है और भी बहुत सारे जाति हैं, तो इन लोग शाम होते ही अपने नृत्य में खो जाते हैं। इन लोग गीत गाते हैं और मांदर जो होता है उसके ताल पे इन लोग नृत्य करने लगते हैं। तो नृत्य करने के दौरान स्त्री पुरुष साथ मिलकर ही नृत्य करते हैं। हाथों में अपने हाथ को जोड़ लेते हैं एक दूसरे से और एक ग्रुप जैसा बना के और उन लोग डांस करते हैं। आप जब उसको देखेंगे तो पता चलेगा, ऐसे बोल के बतलाने से पता चलना मुश्किल है।
और इन लोग डांस के दौरान जब नृत्य करते हैं उस समय ज़रूर ये कुछ शराब पी लेते हैं, जो इन लोग का फेवरेट होता है महुआ का शराब। तो उसको पीने के बाद फिर पूरी दुनिया को ये भूल जाते हैं। उसके बाद झूमना, नाचना, गाना घंटा दो घंटा जब तक नहीं करेंगे तब तक इनको ज़िंदगी का आनंद आने वाला नहीं है। तो इसमें से नृत्य में कर्मा एक पर्व, पर्व होता है जो झारखंड का सबसे मुख्य पर्व है। इस पर छुट्टी भी मिलती है अब के समय में। और सेला और रीना इस तरह के ये जो किस प्रकार के डांस है ये तो वही लोग जानते होंगे। कर्मा सिर्फ मैं जानता हूँ, इसको मैंने देखा है और ये सारी चीज़ें तो मुझे पता नहीं है। लेकिन अगर उनके बीच आप जाते हैं तो फिर आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगा। कर्मा में स्त्री पुरुष दोनों भाग लेते हैं और ये सेला जो है सिर्फ पुरुषों का है और रीना जो है सिर्फ स्त्रियों का नृत्य है। यहाँ के आदिवासी शिकार प्रिय हैं। अमरकंटक की पहाड़ियाँ शिकार के लिए है भी अच्छी। शिकार तीर कमान से किया जाता है। ये आदिवासी अचूक निशानेबाज होते हैं। तो शिकार करना बहुत प्राचीन काल से ही चलता आ रहा है, क्योंकि सबसे पहले खेती करना तो मनुष्यों को आता नहीं था, तो सबसे पहले वे शिकार ही करते थे। शिकार करते थे और पेड़ों से कंदमूल चुनकर खाया करते थे। तो शिकार का जो प्रक्रम चल रहा है वो आज तक चलता आ रहा है। जो लोग विकसित नहीं किए हैं अभी, वे लोग अभी भी शिकार कर रहे हैं, उसी दुनिया में जी रहे हैं। तो वहाँ पे जैसा कि पहाड़ी इलाका है तो लोग वहाँ शिकार करते हैं आदिवासी लोग। और तीर कमान अभी भी तीर धनुष से शिकार किया जाता है और जब वही काम करते हैं तो उनका निशाना भी अचूक होता है, वो आसानी से शिकार कर लेते हैं। हमने अमरकंटक का प्राकृतिक सौंदर्य तो निहारा ही, साथ साथ वहाँ के आदिवासियों के जीवन के बारे में भी पर्याप्त जानकारी प्राप्त की। यह यात्रा काफ़ी हद तक याद रहेगी। कवि यहाँ अपने बारे में कह रहे हैं कि अमरकंटक के प्राकृतिक सुंदरता को तो वो देख ही लिए और साथ ही साथ वहाँ पे बसने वाले आदिवासियों के जीवन, मतलब वहाँ वे कैसे किस प्रकार से जीवन जीते हैं, उनके बारे में भी पर्याप्त जानकारी वे प्राप्त कर लिए और यह यात्रा जो है उन्हें काफ़ी समय तक याद रहेगा। तो इस प्रकार के सुंदर प्राकृतिक से जुड़ा हुआ यात्रा निश्चित रूप से उन्हें याद रहेगा ही और उनके जैसे जो प्राकृतिक कला प्रेमी हैं उन्हें भी याद रहेगा। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे वन नंबर में दिया हुआ है शब्दार्थ, हिंदी शब्दार्थ है। यहाँ पे इसके साथ इंग्लिश भी दिया हुआ है, कम से कम एक बार पढ़कर जरूर याद कर लें। और इसके आगे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर टू, उत्तर देने के लिए कहा गया है। यहाँ पे इसमें दस क्वेश्चन दिया हुआ है जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ दिया हुआ है जिसमें अनुच्छेद लिखने के लिए कहा गया है। तो इसमें एक शॉर्ट जो संक्षिप्त लेख होता है उस तरह से लिखना है। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पे देख रहे हैं, ग्रामर से संबंधित दिया हुआ है। और यहाँ पे इन शब्दों के योग से नया शब्द बनाओ, इस तरह से जैसे दिया हुआ है। वन में वास, वनवास, राष्ट्र का पति, राष्ट्रपति, इस तरह से कुछ ग्रामर का क्वेश्चन दिया हुआ है।
और यहाँ पे ख नंबर में प्रत्यय लगाकर इसको, इसमें क्या प्रत्यय लगा हुआ है ये बतलाने के लिए कहा गया है। और यहाँ पे व्यक्तिवाचक जातिवाचक संज्ञा को छांटकर निकालने के लिए कहा गया है। ये सब वाक्य से विशेषण बनाओ, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में दिया हुआ है। जैसे पर्वत का पर्वतीय हो गया, नगर का नगरीय हो गया, शहर शहरी हो गया। इस तरह से नीचे लिखे मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करें। चकित रह जाना, पूछ होना, इस तरह से ये मुहावरे दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो उल्टा शब्द लिखने के कहा गया है, विलोम शब्द लिखो। जैसे दुर्गम का सुगम, प्राचीन नवीन, सुरक्षित असुरक्षित, इस तरह से दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसके जो मुख्य क्वेश्चन है उसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर टू का क्वेश्चन आंसर। अमरकंटक क्यों प्रसिद्ध है? अमरकंटक वन और पर्वतीय स्थल के साथ साथ एक धार्मिक स्थल भी है। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल यही है, इस कारण अमरकंटक प्रसिद्ध है। अमरकंटक कैसे पहुंचा जा सकता है? अमरकंटक जाने के लिए कटनी से बिलासपुर जाने वाली रेल लाइन पर पेंड्रा रोड स्टेशन पड़ता है। यहाँ से बस द्वारा अमरकंटक पहुंचा जा सकता है। आम्रकूट कहाँ स्थित है? आम्रकूट विंध्य पर्वतमाला के पूर्वी कोना में स्थित है। अमरकंटक के मंदिरों के बारे में बताओ। अमरकंटक के मंदिर दसवीं ग्यारहवीं सदी के हैं। इनका निर्माण कलचुरी राजाओं ने कराया था। इन मंदिरों से उन राजाओं के कला प्रेम का अनुमान सरलता से लगाया जा सकता है। कपिल धारा की क्या विशेषता है? कपिल धारा नर्मदा उद्गम कुंड से छः किलोमीटर दूर है। यह स्वर्ग से कम रमणीय नहीं है। दूध की तरह स्वच्छ जल धारा के नीचे बैठकर सारी थकान मिट जाती है। कबीर चौरा के बारे में क्या कहा जाता है? अमरकंटक से लगभग 10 किलोमीटर दूर कबीर चौरा नामक स्थान है। यहाँ एक चबूतरा में दो पद चिन्ह बना हुआ है। कहा जाता है कि यह कबीर के पद चिन्ह है। अमरकंटक के निवासी क्या-क्या काम धंधे करते हैं? यहाँ के निवासियों का मुख्य धंधा गाय भेड़ों को पालना और दूध का व्यापार करना है। यहाँ के पहाड़ों की ढालों पर छोटे-छोटे खेत होते हैं। इनमें कोदो, कुटकी, राई तथा मक्का की खेती होती है। गोंड आदिवासियों का परिचय दो। गोंड आदिवासी अमरकंटक के आसपास छोटे-छोटे गांवों में रहते हैं। ये जाति किसी समय बड़ी सुसंस्कृत थी। मध्य प्रदेश में गोंड राजाओं का राज्य था। वे मुख्य रूप से खेती करते हैं तथा तेंदू पत्तों से बीड़ी बनाने का काम करते हैं। बैगा आदिवासी पत्थर की कुंडी में रात को पानी क्यों भर देते हैं? बैगा आदिवासी पत्थर की कुंडी में रात को पानी भर देते हैं क्योंकि उनका यह विश्वास है कि छोटा भाई शेर रात को आकर पानी पिएगा। आदिवासी जातियां नृत्य और गीत के प्रेमी हैं, स्पष्ट करो। विशेष पर्वों पर आदिवासियों के सामूहिक नृत्य देखने को मिलता है। स्त्री और पुरुष हाथ में हाथ डालकर नाचते गाते हैं।
इनके प्रमुख नृत्य हैं कर्मा, सेला और रीना। कर्मा में स्त्री पुरुष दोनों भाग लेते हैं। सेला सिर्फ पुरुषों का तथा रीना सिर्फ स्त्रियों का नृत्य है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।